तो ओके फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये रही हमारा inverter circuit, बहुत ही अच्छा auto cut off inverter circuit. और ये रही हमारा ट्वेल्व वोल्ट का पावर सप्लाई। मैंने जो इस बैटरी को बहुत ही कम चार्ज पे रखा है ता, ताकि आपको समझने में बहुत ही आसानी हो। तो चलिए इससे जैक को अभी जो है टू ट्वेंटी वोल्ट एसी के साथ कनेक्ट करते हैं। अभी स्विच को ऑन करेंगे तो देख लीजिए ये जो लैम्प हमारे टू ट्वेंटी वोल्ट एसी से जो है चलना शुरू हो रहा है और बैटरी जो है ऑटोमेटिकली चार्ज होना शुरू हो रहा है। उसके बाद जो है हम जब भी इसको ऑफ करेंगे तो देखिए ये जो इन्वर्टर से ये लैम्प इन्वर्टर से चल रहा है और बैटरी चार्ज भी नहीं हो रहा है। अभी जब भी ऑन करेंगे तो बैटरी चार्ज हो रहा है और लैम्प जो है टू ट्वेंटी वोल्ट से चल रहा है।
तो फ्रेंड्स ये जो है बहुत ही अच्छा एक सर्किट है जिससे आप जो है आपका बैटरी ऑटोमेटिकली चार्ज होगा और लाइन जाने से आपका जो इन्वर्टर ऑटोमेटिकली ऑन होगा। तो बहुत ही अच्छा एक सर्किट है। तो इसे चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने से पहले एक ही रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, आप अगर मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए। और आपको जो है ये इसका Circuit diagram भी आपको जो वीडियो के अंदर ही मिल जाएगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, पूरा का पूरा वीडियो देखिए। एक भी स्टेप मिस करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा। तो बहुत ही ध्यान से इस वीडियो को देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स आपको जो है ऑटो कट इन्वर्टर बनाने के लिए पहले तो Inverter Circuit बनाना पड़ेगा। ये सर्किट मैंने पहले एक वीडियो में बना चुका हूँ, तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आई वाला आइकॉन पे मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख लीजिए। मैं इस वीडियो में नहीं बना रहा हूँ ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। पहले तो हम एक ऐसे एक बोर्ड ले लेंगे। ओके, उसके ऊपर जो है हम एक जो हमारा इन्वर्टर जो Inverter transformer यूज़ करेंगे उसे इस तरीके से सेट कर लेंगे इसके ऊपर पहले। तो चलिए इसे हमने जो है सेट कर लिया इसके ऊपर, देख लीजिए। ओके, तो अभी जो है आपको आपका Inverter Circuit लेना है। ओके, ये रही हमारा Inverter Circuit. अभी इसे भी इसको साथ जो है हम सेट कर देंगे, कुछ इस तरीके से हम यहाँ पे सेट कर देंगे इसे। तो ये जो है ट्वेल्व ज़ीरो ट्वेल्व का transformer है। तो पहले तो ये रही, ये ट्वेल्व और ये ट्वेल्व और ये ज़ीरो का पॉइंट है। ओके, तो चलिए इससे पहले हम कनेक्ट कर देते हैं ट्वेल्व और ट्वेल्व पॉइंट को। आपको जो मेरे पहले वीडियो है जिस पे मैंने इस सर्किट को बनाया था, वहाँ पे आपको पूरी तरीके से समझा दिया हूँ कि कैसे आपको सर्किट बनाना है, तो वीडियो ज़रूर देख लेना। और ये रही हमारा ज़ीरो का पॉइंट।
अभी जो है आपको दो ट्वेल्व वोल्ट का रिले चाहिए। देख लीजिए ये रही हमारे पास जो ट्वेल्व वोल्ट का दो रिले था। ओके, उसे भी आप यहाँ पे ऐसे सेट करना है। ओके, तो चलिए इसे ग्लू गन के मदद से इसे यहाँ पे सेट कर देते हैं। तो ओके, देख सकते हैं हम यहाँ पे जो है दो रिले था हमारे पास, रिले को हम लोग कनेक्शन कर लिया है। अभी जो है रिले का कनेक्शन कुछ ऐसा करना है, देख लीजिए कैसे हमने बिठाया है। बिल्कुल इस तरीके से आपको यहाँ पे ऐसे बिठाना है रिले को। अभी जो है रिले के इस पॉइंट के साथ इस पॉइंट को इस पॉइंट को सोल्डरिंग करना है। तो चलिए इसे सोल्डरिंग करते हैं। देख लीजिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आपको सोल्डरिंग करना है इस पॉइंट के साथ इस पॉइंट को। अभी जो इस पॉइंट के साथ इस पॉइंट को आपको सोल्डरिंग करना है एक वायर की मदद से। तो चलिए इससे भी हम जो है सोल्डरिंग कर लेते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से आपको सोल्डरिंग करना है। ओके, तो अभी जो है फ्रेंड्स हमारे जो इन्वर्टर का transformer है, इसके जो ज़ीरो वाला पॉइंट है, उस ज़ीरो वाला पॉइंट के साथ ये वायर जोड़ना है। उस वायर को जो है हमें रिले के इस पॉइंट के साथ कनेक्ट करना है। तो चलिए इसे कनेक्ट कर लेते हैं। अभी जो है फ्रेंड्स आप आ, हमारा जो इन्वर्टर का सर्किट है उसका जो प्लस वाला पॉइंट है, इस प्लस वाला पॉइंट इसको आपको यहाँ पे इस रिले के साथ यहाँ पे सोल्डरिंग करना है। आपको थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन होगी कि ये वाला प्लस वायर कहाँ से आया। तो पहले तो आप आ, ये सर्किट कैसे बनाते हैं ये देख लीजिए, और आपको जो circuit diagram भी मिल जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं, आप आसानी से इसे बना सकते हैं। ये देख लीजिए हमने इसे सोल्डरिंग कर लिया है यहाँ पे। अभी जो है फ्रेंड्स आपको चार डायोड चाहिए। ओके, तो डायोड को कैसे आपको फुल ब्रिज रेक्टिफायर बनाना है, पहले तो ये डायोड का जो प्लस प्लस वाला पॉइंट है दोनों को एक साथ करके यहाँ पे ऐसे मोड़ देना है। और आपको और दो डायोड लेना है, उसका जो माइनस वाला पॉइंट है उस दोनों को लेके ऐसे आपको मोड़ देना है। ओके, तो ये दोनों पॉइंट और ये दोनों पॉइंट आपको एक साथ मोड़ लेना है। ओके, तो चलिए इस तरीके से आपको मोड़ लेना है। ओके डन, ये रही हमारा फुल ब्रिज रेक्टिफायर। अभी जो है फ्रेंड्स आपको एक transformer चाहिए, स्टेप डाउन transformer, 12 वोल्ट का transformer. देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास एक छोटा 12 वोल्ट का transformer है। तो इससे आपको बोर्ड पे यहाँ पे ऐसे ही सेट करना है। चलिए इसे भी सेट कर लेते हैं हम।
तो ओके, हमने इस transformer को यहाँ पे सेट कर दिया है। तो चलिए अभी इसके साथ इस सर्किट को जोड़ते हैं। तो अभी जो है फ्रेंड्स आपको फुल ब्रिज रेक्टिफायर जो चाहिए, तो ये रही, देख लीजिए। आपको ये दो पॉइंट देख लीजिए, यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस, इस यहाँ पे भी देखिए ये माइनस और ये प्लस, इस दोनों पॉइंट को जो है आपको यहाँ पे और यहाँ पे सोल्डरिंग करना है। जो आपका 12 वोल्ट transformer है उस दो पॉइंट को जहाँ से 12 वोल्ट का सप्लाई निकलेगा वहाँ पे आपको इसको सोल्डरिंग करना है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए यहाँ पे और यहाँ पे इस दोनों पॉइंट से जो ट्वेल्व का ट्वेल्व वोल्ट निकलेगा, तो यहाँ से हम जो इसे सोल्डरिंग कर दिया। और ये रही हमारा प्लस वाला पॉइंट और ये माइनस वाला पॉइंट। यहाँ पे हमें दो वायर सोल्डरिंग करना है। तो ओके फ्रेंड्स देख सकते हैं हमने यहाँ पे दो वायर कनेक्ट कर लिया, ये प्लस का पॉइंट ये माइनस का पॉइंट। अभी जो इस प्लस का पॉइंट को जो है हमें यहाँ पे इस पॉइंट के रिले के इस पॉइंट के साथ देख लीजिए, रिले के इस पॉइंट के साथ हमें सोल्डरिंग करना है। इस यहाँ पे हमें प्लस पॉइंट प्लस वाला पॉइंट जो है यहाँ पे सोल्डर करना है। तो चलिए इसे सोल्डरिंग कर लेते हैं। ओके देख लीजिए हमने यहाँ पे प्लस वाला पॉइंट को जो है सोल्डरिंग कर दिया है। अभी ये रही माइनस वाला पॉइंट। माइनस वाला पॉइंट को जो है आपको यहाँ पे यहाँ इस वाले पॉइंट के साथ सोल्डरिंग करना है। तो चलिए यहाँ पे भी हम माइनस वाला पॉइंट को जो है सोल्डरिंग कर लेते हैं। ओके तो यहाँ पे हमारा सोल्डरिंग कंप्लीट हो गया है। तो एक बार आप सोल्डरिंग देख लीजिए अच्छे से। ओके देख लीजिए। अभी जो है आपको एक लॉन्ग वायर चाहिए। इस लॉन्ग वायर को एक टर्मिनल को जो है आपको रिले के इस पॉइंट के साथ आपको सोल्डरिंग करना है और दूसरे वाला पॉइंट को जो है transformer के यहाँ से आपको सोल्डरिंग करना है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ से इसको यहाँ से सोल्डरिंग करना है। अभी जो है आपको फिर से और एक वायर चाहिए। इस वायर को जो है transformer के यहाँ आपको यहाँ पे सोल्डरिंग करना है इसे। इस वायर को जो है आपको इन्वर्टर का जो आउटपुट वाला दो वायर है इसके एक वायर के साथ इसे कनेक्ट करना है। फिर से जो है आपको एक वायर चाहिए लॉन्ग वायर, और transformer की दूसरी जो आउटपुट वाला वायर है इसके साथ इसे जोड़ना है आपको। ओके हमने इसे जोड़ दिया और दूसरे वाला पॉइंट को जो है आप यहाँ पे देख लीजिए रिले का इस पॉइंट के साथ आपको सोल्डरिंग करना है। तो चलिए इसे भी सोल्डरिंग कर लेते हैं। ओके तो ये भी सोल्डरिंग हो चुका है। अभी जो है फ्रेंड्स आपको ऐसे कुछ इस तरीके का वायर लेना है। इस वायर से जो हम 220 वोल्ट एसी इनपुट देंगे, जिससे जो है बैटरी चार्ज होगा, जो बैटरी इसके साथ कनेक्ट है। और ये रही दो पॉइंट।
एक पॉइंट को जो है आपको transformer के ये वाला पॉइंट जिसके साथ रिले जुड़ा हुआ है, यहाँ से आपको सोल्डरिंग करना है। तो चलिए इसे सोल्डरिंग कर लेते हैं। अभी जो आपको वायर का दूसरा वाला पॉइंट transformer के दूसरी वाली पॉइंट के साथ जो आपको सोल्डरिंग करना है, तो चलिए इसे भी सोल्डरिंग कर लेते हैं। ओके, तो सोल्डरिंग हो चुका है। अभी जो है आपको और एक वायर चाहिए रिले के इस वाले पॉइंट के साथ आपको सोल्डरिंग करना है। तो देख लीजिए हमें दो वायर मिल चुका है, ये रेड वाला वायर और ये रही ब्लैक वाला वायर। इससे हमें बैटरी का पॉजिटिव और नेगेटिव देना है। आपको इस वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट से आपको आउटपुट मिलेगा, ये यहाँ से आपको आउटपुट मिलेगा इन्वर्टर का। तो चलिए इसके साथ एक लैम्प जोड़ के आपको दिखा देते हैं एक काम कर रहे हैं कितना अच्छे से। तो फ्रेंड्स देख लीजिए हमने यहाँ पे जो है दो वायर्स की मदद से एक हंड्रेड वाट की लैम्प को कनेक्शन किए है। तो चलिए इससे पहले ऑन करके देखते हैं। ये रही मेरे ट्वेल्व वोल्ट का बैटरी, इसमें थोड़ा बहुत चार्ज नहीं है लेकिन चल जाएगा। तो चलिए देख दिखा देते हैं आपको। तो फ्रेंड्स हमारा जो प्लस और माइनस का पॉइंट था बैटरी का, ये रही प्लस वाला पॉइंट और ये माइनस वाला पॉइंट। माइनस को बैटरी के माइनस के साथ और प्लस को बैटरी के प्लस के साथ जोड़ना है। तो चलिए जोड़ते हैं पहले इसे। तो ये रही फ्रेंड्स प्लस का पॉइंट। तो चलिए इसके देखिए यहाँ पे हम कनेक्ट कर रहे हैं। तो देख सकते हैं ये जो है हमारा हंड्रेड वाट लैम्प जल रहा है, बहुत धीमा जल रहा है क्योंकि बैटरी में चार्ज नहीं है। तो अभी जो है हमने यहाँ से फ्लैग निकाला था, इस फ्लैग को लेंगे और बोर्ड में इंसर्ट कर देंगे। ओके, देख लीजिए आप स्विच को ऑन करेंगे हम तो देख लीजिए अभी जो है 220 वोल्ट से चल रहा है और यहाँ पे जो बैटरी चार्ज हो रहा है। अभी जब भी लाइन चल जाएगा, लाइन काट ऑफ हो जाएगा, देखिए इसे ऑफ किया तो ये जो है इन्वर्टर के बैटरी से जो इन्वर्टर से चल रहा है लाइट। और अब जब भी लाइन आएगा देख लीजिए तो ऑटो कट ऑफ है, इसके मदद से आपका जो है बैटरी भी चार्ज होगा जब लाइन आ जाएगा।